गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आप जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि सिक्स क्लास में आने के बाद आपकी एसएसटी की तीन बुक्स हो जाती हैं। कितनी बुक्स हो जाती हैं? तीन, जिसमें आपकी एक होती है ज्योग्राफी, जिसे हम बोलते हैं भूगोल। ठीक है, आज हम उसका ही पहला चैप्टर पढ़ने वाले हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पे आपकी होती है, पहले नंबर पे हो गई आपकी ज्योग्राफी, जिसे हम लोग बोलते हैं भूगोल। ठीक है, भूगोल के बाद इसके अलावा दूसरे नंबर पे आपकी आती है हिस्ट्री की। ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? इतिहास। क्या बोलते हैं? इतिहास। ठीक है, इसके बाद आपकी तीसरे नंबर की आती है जिसे हम लोग बोलते हैं सिविक्स। ठीक है, और सिविक्स की जो बुक होती है ये आपकी राजनीतिक वाली बुक कहलाती है, राजनीतिक विज्ञान है ना, जिसमें आपके सारे लोकतंत्र के बारे में लिखा हुआ होता है, लोकतांत्रिक जीवन इसका अक्सर नाम होता है इस बुक का। बहरहाल मैं आपको हर बुक के चैप्टर्स पढ़ाऊंगी। फिलहाल आज हम लोग ज्योग्राफी का पहला चैप्टर शुरू कर रहे हैं। आपके सिक्स, सेवन्थ और एट्थ तीनों क्लास में यही तीन बुक्स आपकी रहेंगी। ठीक है, तो आज हम लोग ज्योग्राफी का पहला चैप्टर पढ़ेंगे, सौरमंडल में पृथ्वी। देखिए, मैं बेटा आप लोगों को पूरा चैप्टर एक एक वर्ड टू वर्ड रीड करके नहीं बताऊंगी, मैं सिर्फ और सिर्फ इसमें से आप लोगों को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट बता के चैप्टर को समराइज करूंगी और उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स बता के आपकी जो ये वीडियो है इसको फिनिश करूंगी, क्योंकि बुक्स आपके पास अवेलेबल है, आप लोग बुक्स से अपने आप पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए आप लोग जानते हैं कि जब सूरज डूब जाता है तो उसके बाद भी हमें आसमान में कुछ चीज़ें चमकती हुई नज़र आती है, जैसे आप चांद या फिर सितारे कहते हैं। एम राइट? ऐसा होता है ना जी। ठीक है, तो ये क्या है, ये क्यों चमकते हैं और इनसे हमारी दुनिया का क्या ताल्लुक़ है? और ये सूरज जो है ये सुबह में दिन में हमें दिखता है और रात में कहाँ छुप जाता है, क्या आप लोग बता सकते हैं इसके बारे में? तो चलिए आज हम इसके बारे में ही डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्यों होता है। और जिसको हम लोग कहते हैं अंतरिक्ष या स्पेस, ये आपने डोरेमोन और नोबिता में तो बहुत ज़्यादा देखा होगा कि वो स्पेस पे जाते हैं, अंतरिक्ष पे जा रहे हैं, और निंजा हथौड़ी जो कार्टून आता है उसमें भी अक्सर आप लोग देखते हैं। तो क्या चीज़ है ये स्पेस, और स्पेस में हमारी पृथ्वी के अलावा और भी कुछ है या नहीं? तो यही सब जो छोटे-छोटे सवाल हैं इन्हीं को आज हम जानेंगे। और अगर आपके मन में इनके अलावा कोई सवाल आता है तो आप लोग कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगी। अगर थोड़े लेट हो जाती हूँ तो आप लोग माइंड मत किया करें, क्योंकि मुझे बेटा और भी बहुत सारे काम होते हैं। जैसे ही मैं आप लोगों के कमेंट्स देखती हूँ मैं फ़ौरन रिप्लाई करने की कोशिश करती हूँ, इनफैक्ट करती भी हूँ। चलिए तो हम पढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ आपको सबसे पहले बताया गया है सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं खगोलीय पिंड कहलाती हैं। तो अब आपका क्वेश्चन अक्सर आ जाता है कि खगोलीय पिंड से आप क्या समझते हैं या ये क्या है।
उसके बाद यहाँ आपको ये बताते हैं कि कुछ खगोलीय पिंड, क्योंकि अब देखिए इन्होंने क्या कहा, चाँद और सूरज के अलावा वो सभी चीज़ें जो चमकती हैं, लेकिन बेटा जो चीज़ चमक रही है इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी अपनी रोशनी है। कभी कदार क्या होता है, वो किसी दूसरे की रोशनी के कारण, रिफ्लेक्शन के कारण भी चमकता है। वो चीज़ें भी अभी मैं आपको बताऊंगी, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए जैसा कि यहाँ लिखा है, कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले तथा गर्म होते हैं। ये गैस के बने होते हैं, इनके पास अपनी ऊष्मा और प्रकाश होता है। ऊष्मा माने गर्मी, इनके पास अपनी गर्मी होती है और अपना प्रकाश यानी अपनी रोशनी भी होती है, ठीक है। और जिसे वे बहुत बड़े मात्रा में उत्सर्जित करते हैं, यानी कि बार बार निकालते रहते हैं। इन्हें हम ख, इन खगोलीय पिंड को, यानी कि क्योंकि ये सब खगोलीय पिंड का हिस्सा है तो इनको हम लोग तारा कहते हैं। और सूरज भी जो है वो भी एक तारा है, ठीक है। ये सबसे बड़ा तारा है कौन? सूरज, ठीक है। उसके बाद यहाँ आपको बताते हैं कि इसी तरह से आपने ये आसमान में इस तरह से देखिए, ये आपके तारे बने हैं। पता है पहले ज़माने में जब घड़ी नहीं हुआ करती थी तो इन तारों के ज़रिए ही हम लोग टाइम देखा करते थे। तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ आपको बताई गई है, ठीक है। तो अब यहाँ बताते हैं जैसे कि आपने पढ़ा कि जो आपका प्राचीन समय में जब घड़ी नहीं हुआ करती थी तो ये लोग दिशा का निर्धारण कर लेते थे, यानी ये पता कर लेते थे। आप सब जानते हैं कि ये आपका हमेशा नॉर्थ होता है और ये क्या होता है नॉर्थ के साथ, इसके नीचे होता है साउथ, इधर होता है हमेशा ईस्ट और इधर होता है आपका वेस्ट, है ना। तो ये डायरेक्शंस होते हैं। तो ये लोग क्या काम करते थे पुराने ज़माने के जो हमारे पूर्वज रहे, वो लोग तारे वगैरह की मदद से, सूरज की और चाँद की और तारों की मदद से दिशा देखते थे और साथ ही टाइम का भी पता लगाते थे। तो हम यहाँ बताते हैं कि उत्तरी दिशा में जो तारा हुआ करता था इसे ध्रुवीय तारा कहा जाता था, है ना। ये आसमान में हमेशा स्थिर रहता है और आप सब जानते हैं क्योंकि जो आपकी पृथ्वी है और जो आपके आसमान में बाकी चीज़ें हैं वो सब अपनी अपनी जगहों पे और सूरज के चक्कर लगा रही हैं, इसीलिए दिन और रात होता है, है ना। अब देखिए अभी हमने पढ़ा था कि कुछ खगोलीय पिंड ऐसे होते हैं जिनके पास अपना प्रकाश और अपना अपनी ऊष्मा होती है, जिसे हम लोग क्या कहते थे, तारे कहते थे। अब देखिए यहाँ फिर बताते हैं कि कुछ खगोलीय पिंड ऐसे हैं जिनके पास अपना प्रकाश और अपनी ऊष्मा नहीं है, ठीक है। तो अब ये नहीं है तो इसका मतलब ये चमकते भी नहीं है, तो ऐसे पिंड जो है वो क्या कहलाते हैं, ग्रह कहलाते हैं, ठीक है, यानी कि प्लैनेट्स कहलाते हैं। अब क्योंकि हमें पता चल गया प्लैनेट किसे कहा जाता है, तो अब हमें ये भी जानना है कि प्लैनेट कौन सा वर्ड है, कहाँ से निकला है। तो देखिए ज़्यादातर इंग्लिश ज़बान के जो भी लफ्ज़ है, जो भी इंग्लिश भाषा के लफ्ज़ है, वो ग्रीक ज़बान से ही निकले हैं, ठीक है, ग्रीक या लैटिन, ठीक है। तो अब यहाँ पे बताते हैं कि ये इस ज़बान से निकला है, जिसका अर्थ क्या होता है, परिभरिक होता है, अर्थात यानी चारों ओर घूमने वाला, है ना। पृथ्वी जिसमें हम रहते हैं ये भी इसी तरह का एक ग्रह है जो अपने ऊपर भी चक्कर लगाता है और सूरज के ऊपर भी चक्कर लगाता है। फिर ये आपके सौरमंडल की स्थिति को दिखाया गया है।
कि कैसे आपका सौर मंडल है। ये थोड़ा सा आपको मोबाइल को रोटेट करके देखना होगा बेटा, क्योंकि ये बुक में ऐसे ही बना हुआ है तो मुझे ऐसे ही दिखाना पड़ रहा है। तो देखिए, जैसा कि आप सब जानते हैं कि सूरज के सबसे नज़दीक जो ग्रह सूरज है और सबसे नज़दीक कौन सा है आपका? बुध। उसके बाद आपका यानी कि जो वीनस है यानी शुक्र, उसके बाद हमारी पृथ्वी, फिर आपका आता है मंगल यानी कि मार्स, उसके बाद आपका जुपिटर, जुपिटर यानी कि बृहस्पति, उसके बाद सैटर्न यानी कि शनि, उसके बाद यहाँ पे आपका आता है यूरेनस और उसके बाद आता है आपका नेपच्यून। इसी के साथ आपका पहले एक ग्रह और हुआ करता था जिसे हम प्लूटो कहते थे। प्लूटो को अब हटा दिया गया है, प्लूटो को अब ग्रह ना मान के एक तारा मान लिया गया है। ठीक है, तो जैसा कि आप लोग और यहाँ पे देखिए ये आपको इन सारे ग्रहों के बारे में लिखा हुआ मिल जाएगा, तो आप ये सब कर सकते हैं। हम आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है यही चीज़, सौर मंडल। तो सौर मंडल एक परिवार है जिसमें सूर्य, आठ ग्रह, उपग्रह है ना, ये सारी चीज़ें शामिल है। सूरज है, सूरज के साथ आठ ग्रह है, कुछ उपग्रह हैं, कुछ अन्य खगोलीय पिंड है, कुछ क्षुद्र ग्रह हैं, कुछ उल्का पिंड है। ये सारी चीज़ें मिलकर एक सौर मंडल परिवार का निर्माण करते हैं। अब आप पूछेंगे मैम ये क्षुद्र ग्रह किसे कहा जाता है, ये उल्का पिंड क्या है, तो ये अभी जैसे ही नीचे आएगा मैं आप लोगों को बता दूंगी। तो इस पूरी फैमिली का जो मुखिया है वो आपका सूरज है, जो कि सबसे ज़्यादा बड़ा है, बहुत सारी गैसों से मिलकर बना है, है ना। इसके अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी और बहुत ज़्यादा रोशनी है। तभी देखिए जैसे ही दिन में सूरज निकलता है हर तरफ रोशनी हो जाती है और रात में छिप जाने के बाद चारों तरफ अंधेरा छा जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको बताए गए हैं कि हमारे सौर मंडल में किस तरह से ग्रह हैं, तो उन ग्रहों को बताया गया है कि कैसे सबसे पहले बुध आता है, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर आपका शनि, फिर आपका यूरेनस और फिर आपका नेपच्यून। फिर उसके बाद आपको इसे याद करने का एक तरीक़ा बताया गया है कि सूरज से दूरी के अनुसार अगर हम अंग्रेज़ी में इनके नाम याद करते हैं तो हम इस तरह से कर सकते हैं, my very efficient mother just served us nuts, है ना। तो ऐसे भी याद कर सकते हैं, वरना आप तो आसानी से जर्नली भी याद कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ लिखा है सौर मंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित रूप से एक निश्चित पथ पर ही घूमते हैं, आगे पीछे नहीं होते। अगर वो आगे पीछे होंगे तो वो आपस में एक दूसरे से टकरा सकते हैं, है ना। तो वो सब एक निश्चित पथ पे घूमते हैं, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कक्ष बोलते हैं, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ आपको बताया गया ऐसा है, देखिए जो पृथ्वी है, जो भी ग्रह, वो एक तो अपने आप में भी चक्कर लगाते हैं और फिर सूरज के अकॉर्डिंग भी चक्कर लगाते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ का आप लोग ख्याल रखेंगे।
अब देखिए यहाँ आपको आगे बताया गया है कि पृथ्वी क्या है, ठीक है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं इतने सारे ग्रहों में सिर्फ एक पृथ्वी ही ऐसा ग्रह है जिसके ऊपर जीवन है, क्योंकि यहाँ का एटमॉस्फेयर यानी वातावरण बहुत अच्छा है, इसलिए यहाँ पे जीवन है, ठीक है। और उसके बाद सूरज से दूरी कितनी है या कहाँ तक फैला हुआ है, ये सारी चीज़ें यहाँ आपको पता चल जाएंगी, तो आप लोग इसे पढ़ेंगे। इसके अलावा यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट बात है वो क्वेश्चन ये आ जाता है कि पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है, तो आप बता देंगे क्योंकि अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी की जो रंग है वो नीला दिखाई पड़ता है। उसका कारण ये है कि पृथ्वी जो है उसको दो तिहाई भाग पानी से ढका हुआ है, इसलिए ये नीला ग्रह भी कहा जाता है, क्योंकि दूरी से जब हम देखते हैं तो ये नीला दिखाई देता है। उसके बाद यहाँ आपको बताया गया है कि चंद्रमा के बारे में, तो चंद्रमा जो है कैसा है क्या है, तो देखिए यहाँ बताते हैं कि हमारी पृथ्वी के पास केवल एक ही चंद्रमा यानी उपग्रह है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे भी प्लैनेट हैं जिनके पास दो दो तीन तीन भी चंद्रमा है, ठीक है। तो उसके तरह बताते हैं कि इतना बड़ा है ये, इतने किलोमीटर से दूरी है हमारे, और हम इसे सैटेलाइट के ज़रिए देख पाते हैं। और अच्छा, दो तरह के उपग्रह होते हैं, एक मानव निर्मित जिसे हम लोग मोबाइल वगैरह चलाते हैं, नेटवर्क वगैरह आते हैं, ये आपके मोबाइल, ये आर्टिफिशियल है, ठीक है, ये साइंटिफिक है सारे, तो इसको हम लोग मानव निर्मित उपग्रह कहते हैं। जबकि जो आपका चांद है ये आपका प्राकृतिक उपग्रह कहलाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए अभी हमने जाना था क्षुद्र ग्रह के बारे में, तो वही चीज़ आपको यहाँ बता दी गई है। तारों, ग्रहों और उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे कुछ पिंड भी हैं, ठीक है, जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ठीक है। इस तरह के जो पिंड हैं, जो मतलब ना तो तारे हैं, ना ग्रह हैं, ना उपग्रह हैं, लेकिन सूरज के चक्कर भी लगाते हैं और छोटे-छोटे आकार में हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। जैसा कि आप मंगल और बृहस्पति के कक्षाओं के पास देख पाते हैं, तो आपने देखा होगा ना छोटी छोटी ऐसे करके, जैसे ये मंगल है या जुपिटर वगैरह, तो इसके ऐसे करके आपने देखा होगा इसके चारों तरफ इस तरह से बना रहता है, वही कहलाते हैं। अब आते हैं, बात करते हैं उल्का पिंड की। तो देखिए सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े, यानी ये किसके होते हैं, पत्थरों के, ठीक है, इनको हम लोग उल्का पिंड कहते हैं। और ये कभी कदार हमारी पृथ्वी के नज़दीक भी आ जाते हैं, जिसको हम लोग वो बोलते हैं ना आसमान में आके गिरते हैं बीच बीच में, है ना, उसको कहा जाता है कि ये हमारे पास आ जाता है। एस्ट्रोनॉट इंग्लिश में आपने सुना होगा, ठीक है। क्या होता है कि ये ऊपर घूमते रहते हैं, लेकिन जब ये अपना रास्ता भटक जाते हैं तो हमारी पृथ्वी के पास आ जाते हैं सतह पर। अभी भी पिछले दिनों बहुत आ रहा था कि एक उल्का पिंड आके टकराने वाला है पृथ्वी से, है ना। लेकिन फिर साइंटिस्ट, क्योंकि आजकल हमारी जो साइंस है उसने बहुत तरक्की कर ली है, तो इन सब चीज़ों के ख़तरा अब इतना ज़्यादा नहीं रहा है, ठीक है। जैसा कि अगर आप लोग ने ना सुपरमैन मूवी देखी हो तो उसमें भी, खैर वो तो नकली मूवी है, वो तो सिर्फ एलिमिनेटेड है, बनाई हुई है। लेकिन आपने देखा होगा कि जब सुपरमैन को उनके मम्मा पापा दूसरी दुनिया से यहाँ भेजते हैं, हमारे हिंदुस्तान मतलब हमारी पृथ्वी में भेजते हैं, तो जिस तरह से वो आता है वही थॉट होता है बिल्कुल उल, उसका, आपके उल्का पिंड के आने का, ठीक है। उसके बाद हम आपको बताते हैं आकाश गंगा के बारे में। तो देखिए यहाँ तारों की ना एक बहुत सी ऐसे करके ना रियल टाइप की होती है पूरी, ऐसे करके मिल्की वे जिसे आप लोगों ने सुना होगा, इसमें ना बहुत ज़्यादा तारे होते हैं, ये एक अलग से रास्ता सा बना हुआ नज़र आता है, इसी को हम लोग आकाश गंगा इंग्लिश में मिल्की वे कहते हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा तारों से घिरा हुआ होता है, ठीक है। अब इसी तरह की देखिए, अब बहुत सारे नन्हे नन्हे तारे मिलकर बहुत ज़्यादा जगह पे जब वो इकट्ठा हो जाते हैं, एक रास्ता टाइप का ऐसे बनाते हैं, तो वो बनता है आपका आकाश गंगा यानी मिल्की वे। और इसी तरह की बहुत सारी आकाश गंगा मिलाकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं, ठीक है। और ब्रह्मांड की जो विशालता है इसकी कल्पना नहीं की जा सकती, ये बहुत अधिक अभी कठिन है, क्योंकि देखिए अभी हम लोग, हमारे जो साइंटिस्ट हैं, ठीक बात है वो रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन अभी उनकी जो रिसर्च है वो पूरी तरह से पूरी नहीं हुई है, है ना। अभी हमें कुछ चीज़ों के बारे में पता चला। अब जैसा कि यहाँ बताया गया है कि देखिए ये हम रहते हैं, हम किस में रहते हैं, पृथ्वी में। पृथ्वी किसके अंदर मौजूद है, सौर मंडल के अंदर। सौर मंडल के, अब सौर मंडल किस में मौजूद है, आकाश गंगा में, और आकाश गंगा से जो है वो आपका ब्रह्मांड है, ठीक है। तो अब इस तरह से ये आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। वीडियो भी काफ़ी बड़ी हो चुकी है, लेकिन अब आपको हर चीज़ बताना भी ज़रूरी था। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। अब बात करते हैं आपके अभ्यास प्रश्न की। तो देखिए यहाँ पे आपको ये छः अभ्यास प्रश्न दिए गए हैं जो आपको ज़रूर करना होते हैं। इसके बाद ये आपके एमसीक्यूज़ दिए गए हैं, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसमें आपको एक क्वेश्चन और उसके तीन आंसर में से एक सही आंसर लगाना होता है। और उसके बाद यहाँ आपके कुछ खाली जगह है, ये आपको यहाँ तक तो अपनी कॉपी में करना है। उसके बाद ये आपकी एक्टिविटी है, अगर आपके टीचर आपको कराते हैं तो आप करेंगे, अगर नहीं कराते हैं तो आप जाने देंगे। और ये कुछ आपको खेल खेल में सीखने के लिए है, तो इसको भी आप लोग करके सीखेंगे। ये आपकी कुछ एक्टिविटीज़ है, तो इसको भी आप लोग एक बार देख लेंगे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ते हैं, उसके बाद वीडियो को फिनिश करेंगे। इसी तरह से अगर आपको और सारी वीडियोस चाहिए तो वो भी मैंने अपलोड कर दी हैं। आप लोग प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करके सब क्लासेस की सिक्स टू एट, ख़ास तौर से सिक्स टू एट क्लासेस की हर सब्जेक्ट की इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वीडियोस देख सकते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को देख के वीडियो फिनिश करते हैं। अब जैसे कि आपको पहला क्वेश्चन दिया गया था, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला इसमें प्रश्न है कि ग्रह और तारों में क्या अंतर है। तो आपने अभी पढ़ा कि ग्रह के पास अपना प्रकाश और ऊष्मा नहीं होता है, जबकि तारे या तारों के पास अपना प्रकाश और ऊष्मा होता है, है ना। ये जो ग्रह होते हैं ये तारों से छोटे होते हैं और ये सामान्य बहुत बड़े रूप के होते हैं। तारे जो है वो बहुत बड़े हैं, जबकि ग्रह जो है वो छोटे होते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि सूरज भी एक तारा है।
उसके बाद यहाँ आपको अगला क्वेश्चन लिखा है कि सौर मंडल से आप क्या समझते हैं? तो आप लिखेंगे सूर्य, आठ ग्रह, उपग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड से मिलकर सौर मंडल का निर्माण होता है। ठीक है, इसे हम सौर परिवार के नाम से भी जानते हैं। ठीक, सौर मंडल के माध्यम में स्थित स्थित होता है। इसी के सूरज जो है वो सौर मंडल के बिल्कुल सेंटर में है। ठीक है, और उसके बाद जो उसके बाकी ग्रह हैं वो अपने निश्चित कक्ष में सूरज का चारों तरफ से चक्कर लगाते रहते हैं। इसी तरह से आपका मौसम वगैरह चेंज होता है। उसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन लिखा है, सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार सभी ग्रहों के नाम लिखे। तो अभी आप पढ़ के आए हैं कि किस तरह से आपके सारे ग्रह एक लाइन से आते हैं। ठीक है, तो आप इसे लिख लेंगे। पृथ्वी हमारे सौर मंडल में आठ ग्रह हैं, तो अब लिखेंगे बुध, शुक्र, पृथ्वी, है ना, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। तो आप इस तरह से सारे लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन आता है, पृथ्वी को अद्भुत ग्रह क्यों कहा जाता है? तो आप इसको बताएंगे कि क्यों कहा जाता है, क्योंकि पृथ्वी पे जो है अनुकूल परिस्थिति है, इसीलिए सिर्फ एक पृथ्वी ही ऐसा है जिसके ऊपर जीवन स्थित है, अदरवाइज़ किसी और के ऊपर जीवन नहीं है। पृथ्वी पर जल जल उपलब्ध है जिसकी वजह से जीवन है, है ना, जीवन के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। पृथ्वी पर जीवनदानी ऑक्सीजन भी है, यानी कि जो भाई सांस अगर हमें नहीं मिलेगी तो हम कैसे जीवित रह सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको अगला क्वेश्चन लिखा है, हम हमेशा चंद्रमा का चंद्रमा के एक ही भाग को क्यों देख पाते हैं? ऐसा क्यों होता है कि हम चंद्रमा के एक ही भाग को देख पाते हैं? ठीक है, तो यहाँ देखिए लिखा है, चंद्रमा लगभग सत्ताईस दिन में पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करता है। ये अपनी पूरी ये अपनी दूरी पर भी एक पूरा चक्कर लगाता है, यानी जो उसका अपना दूर है उस पर भी अपना एक चक्कर लगाता है, तो इसे समय लगता है। इसी प्रकार ये दोनों प्रकार की गतियों को पूरा करने में सामान्य समय लेता है। यही कारण है कि चंद्रमा का हम एक ही भाग देख पाते हैं, दूसरा भाग नहीं देख पाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ आपको दिया गया है, ब्रह्मंडल क्या, ब्रह्मांड क्या है? तो आप बताएंगे करोड़ों तारे, बादलों और गैसों का एक बहुत बड़ा आकाश गंगा जो है, जिसमें बहुत सारी आकाश गंगाएं आ जाए, उसे ही हम लोग ब्रह्मांड कहते हैं। ब्रह्मांड की विशालता कितनी है ये अभी तक हम लोग कल्पना नहीं कर पाए हैं, ना साइंटिस्ट और ना ही हम इस बारे में सोच सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपका अगला क्वेश्चन देखिए दिया गया है कि सही उत्तर का निशान लगाइए। जैसा कि आपको पहला क्वेश्चन लिखा है, किस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो ऐसा कौन सा ग्रह है जो पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो देखिए यहाँ आपको सारे आंसर इकट्ठा मैंने दिखा दिए हैं, ये रहे आपका, तो इसका आंसर होगा शुक्र। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो यहाँ आपका सेकंड क्वेश्चन लिखा है, सूर्य से तीसरा सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो ये हम और आप सब जानते हैं कि पृथ्वी है।
फिर उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि सभी ग्रह सभी ग्रहों सूर्य के चारों ओर किस प्रकार के पथ पर चक्कर लगाते हैं? तो आप यहाँ इसका लिख लेंगे दीर्घ आकार पथ, यानी कि जो बहुत बड़े आकार का पथ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ लिखा है ध्रुव तारा किस दिशा का ज्ञान देता है? तो आप इसका आंसर लिखेंगे उत्तर, क्योंकि देखिए यहाँ आपको दिया गया है, ये रहा इसका आंसर उत्तर है, ठीक है। उसके बाद यहाँ आपका पांचवा क्वेश्चन जो कि आपको यहाँ दिख रहा है, क्षुद्र ग्रह किन कक्षाओं के बीच में पाए जाते हैं? तो मंगल और बृहस्पति के बीच में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, तो आप इसको टिक कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब आपके आगे पढ़ते हैं। तो ये आपके कुछ खाली स्थान दिए गए हैं, इनको भी एक बार पढ़ लेते हैं। ये देखिए, ये आपके खाली स्थान है। इसमें पहला आपको दिया गया का एक समूह जो विभिन्न प्रतिरूपों का निर्माण करता है उसे कहते हैं। तो यहाँ पहले क्या आ जाएगा, पहले में आएगा तारों और दूसरे में आएगा तारामंडल, ठीक है। उसके बाद यहाँ आपका लिखा है तारों की एक बहुत बड़ी प्रणाली को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, आकाश गंगा। उसके बाद यहाँ आपको लिखा है पृथ्वी के सबसे करीब है, तो कौन है सबसे करीब, तो आप लिखेंगे चंद्रमा, ठीक है। उसके बाद यहाँ लिखा है सूर्य से तीसरा सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो ये आपका पृथ्वी है। उसके बाद लिखा है ग्रहों के पास अपनी तथा नहीं होती, तो क्या नहीं होती, उष्मा और प्रकाश। तो आप लिख लेंगे। इस तरह से आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। आज की वीडियो को हम यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.